चलो, सबको मेरा वॉइस आ रहा है? <clears throat> ओके, तो कोई भी दिक्कत होने से प्लीज चैट बॉक्स पे टाइप कर दीजिएगा। तो आज जैसे पहला दो क्लास था उसमें हमने Futures और फॉरवर्ड्स के बारे में जाना, तो जस्ट अ क्विक Recap कि, अ, Futures और फॉरवर्ड्स क्या होता है, ठीक है। तो बेसिकली हमने ये सीखा। अब जैसे फॉर एग्जांपल मान लो ये इंडिया है, ठीक है, और ये यूएस है। मैंने अगर सर्विसेज एक्सपोर्ट किए यूएस में, मान लेते हैं पाँच लाख डॉलर का, ठीक है, तो मेरे को डॉलर रिसीवेबल होगा। एरो एक्चुअली उल्टा बन गया है। मैंने सर्विसेज एक्सपोर्ट किए हैं तो मेरे को बेसिकली पैसा मिलेगा, ठीक है, मेरे को पाँच लाख डॉलर मिलेगा, एक साल के बाद मिलेगा। हम बैंक के पास में जाएँगे, हम बैंक को क्या बोलेंगे, हम आपको पाँच लाख डॉलर देंगे, चलो रेट आज ही फिक्स कर लेते हैं। तो क्या क्या फिक्स हो गया, अंडरलाइन क्या है, which is dollars, कितना डॉलर्स है, कब एंड कितना रेट पे। फॉर एग्जाम्पल डॉलर का, सबको मेरा वॉइस आ रहा है ना, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल डॉलर का स्पॉट है मान लो 86, तो rate a one year forward, one year forward rate fix हुआ 90। मेरा काम क्या है, सर्विसेज एक्सपोर्ट करना, तो मैंने क्या किया, 90 का रेट फिक्स कर लिया। तो इसका मतलब क्या है, पाँच लाख, पाँच लाख इंटू नाइन्टी, ठीक है, ये मेरा जो रिसीवेबल है ये फिक्स हो गया। इससे क्या हुआ, हो सकता है अगर मान लो मैं इसको ओपन छोड़ देता, नेकेड छोड़ देता, तो हो सकता था कि 86 का क्या हो जाता है, या तो 95 या फिर 75, कुछ भी हो सकता था। तो वो रिस्क मेरे को नहीं लेना था, जो करेंसी रिस्क है वो मेरे को अवॉइड करना था, तो वो रिस्क को मैंने क्या किया, हेज कर लिया, ठीक है। तो मेरा जब अंडरलाइंग कोई चीज में एक्सपोजर होगा तब हम हेजिंग करते हैं, ठीक है। जब मेरा अंडरलाइंग कोई चीज में एक्सपोजर होगा तो हम लोग हेजिंग करेंगे, ठीक है। अब जैसे मान लो मैं नॉर्मली अपने मन से, अपने मन से अगर मैं तुम्हारा मान लो डॉलर्स का Futures बाय करता हूं, ठीक है, Futures बाय करता हूं अपने मन से, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेक्यूलेशन, क्योंकि मेरा कोई, अ, अंडरलाइंग एक्सपोजर नहीं है, I am just betting कि आज अगर मान लो एक डॉलर का दाम है 86, तीन महीना के बाद में या फिर छह महीना के बाद में ये 90 हो जाएगा, ठीक है। मेरे को लग रहा है कि यूएस इकोनॉमी, अ, अ, इंडियन इकोनॉमी उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा compare to the US economy, ठीक है। तो बेसिकली मेरे को ऐसा लगता है कि बेसिकली, अ, जो आईएनआर है वो वीक हो जाएगा, जो डॉलर है वो स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है ना। आईएनआर वीक का मतलब क्या, ज्यादा आईएनआर देना पड़ेगा एक डॉलर खरीदने के लिए, ठीक है। तो ये बेसिकली Futures, जब मैं, जब मेरे को लगता है कि भाई, अ, मेरा एक प्राइस बिलीफ है कि ये ऊपर जाएगा फिर ये नीचे जाएगा, ठीक है। जैसे अभी सिल्वर में सबको लग रहा है एक लाख तक जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली मेरा कोई अंडरलाइंग एक्सपोजर नहीं है, मेरा कोई शादीवादी नहीं है, बट स्टिल मेरे को ऐसा लगता है कि भाई मेरे को सिल्वर में करना चाहिए। That is speculation. And arbitrage हम लोग देखे थे कि भाई सस्ता खरीद के महंगा को बेचना। And arbitrage kills arbitrage because law of one price holds. Law of one price क्या बोलता है कि भाई अगर दो चीज का मैच्योरिटी वैल्यू सेम है तो आज का प्रेजेंट वैल्यू भी सेम होगा, ठीक है। अब जैसे देखो एक और चीज देखो, जैसे मान लो एक शेयर है 500 का, या तो हजार होगा या फिर 250 होगा, और यहां पर 250 का है या तो 500 होगा या फिर 125 होगा, चीज समझो, ठीक है। तो मैं क्या बोलता हूं, एक पोर्टफोलियो में मैंने वन इंटू ए रखा, ये ए है, और यहां पर मैंने रखा टू इंटू बी। तो देखो मेरा बात समझो, अगर दोनों का ये दो पोर्टफोलियो बनाए, ठीक है, तो मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो यहां हजार, यहां भी हजार, मार्केट नीचे जाएगा तो यहां 250, यहां भी 250, ठीक है। तो दोनों का पे ऑफ सेम है, तो दोनों का प्रेजेंट वैल्यू भी तो सेम होना चाहिए ना। अब जैसे मान लेते हैं ये 250 का नहीं है, ये 200 का मिल रहा है, तो क्या करेंगे, क्या करेंगे, जो चीज का दाम 250 होना चाहिए 200 में मिल रहा है, तो क्या करेंगे, ये वाला पोर्टफोलियो को करेंगे बाय और ये वाला पोर्टफोलियो को करेंगे सेल। जो आर्बिट्राज है क्या करता है, ये पोर्टफोलियो को बाय करेंगे, ये क्या करेंगे टू इंटू बाय, माने basically two, to be plus करेंगे एंड वन ए माइनस करेंगे। तो अब मैच्योरिटी का सोचो, यहां टू बी प्लस किए ना, मार्केट मान लो ऊपर गया तो यहां से आएगा कितना हजार, वहां जाएगा कितना हजार, तो पे ऑफ में तो, पे ऑफ में तो सब नील हो गया। बट आज क्या हुआ, आज क्या हुआ, ये दो खरीदे तो लगा 400, लेकिन ये एक बेचे तो आया कितना 500, तो नेट नेट कितना रुपया आ गया। तो लॉ ऑफ वन प्राइस यहां होल्ड नहीं कर रहे हैं। दो पोर्टफोलियो का अगर मैच्योरिटी वैल्यू सेम है तो उन लोग का प्रेजेंट वैल्यू भी सेम होना पड़ेगा। This is law of one price, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं आर्बिट्राज किल्स आर्बिट्राज। आज अगर हम देख रहे हैं कोई बिजनेस में एसएनपी है और लोग एंटर करेंगे तो अल्टीमेटली वो क्या होगा, एनपी में आके होल्ड करेगा, नॉर्मल प्रॉफिट में आके होल्ड करेगा, ठीक है। तो ये था। अब जैसे देखो Futures और फॉरवर्ड्स में बेसिक डिफरेंस हमने क्या देखा था, एक ओवर द काउंटर होता है, एक एक्सचेंज ट्रेड होता है, एक कस्टमाइज, एक स्टैंडर्डाइज, एक में मार्जिन अभी चालू हो गया, दोनों में ही मार्जिन होता है, बिना मार्जिन का कोई खेला नहीं है। लेकिन क्या है, मोर क्रेडिट रिस्क किसमें हो सकता है, फॉरवर्ड्स में, कम क्रेडिट एक्सपोजर किसमें होगा, Futures में, क्योंकि वो क्या है, एक्सचेंज ट्रेडेड है, क्लियरिंग हाउस है, प्रॉपर मार्जिन सिस्टम है, स्क्वायर ऑफ का सिस्टम है, ठीक है ना। तो यहां पर ये चीज है। और ये फॉरवर्ड जो होता है वो मार्क टू मार्केट नहीं होता, वो मार्क टू मार्केट होता है, ठीक है। अब जैसे क्या है, एक चीज समझना, जो फॉरवर्ड ऑब्लिक फ्यूचर है, ठीक है, हम लोग हमेशा यही बोलते हैं कि forward oblique future has no future, इसका कोई फ्यूचर नहीं है, and option is having lot of option, ठीक है। तो ये चीज समझना, ये एक ऑब्लिगेशन है, ये एक ऑब्लिगेशन है। ऑब्लिगेशन क्या है कि मैंने जो कॉन्ट्रैक्ट किया है वो मेरे को ओबे करना ही पड़ेगा, ठीक है। बट अभी मैं क्या करूंगा, आज जो हम लोग पढ़ेंगे ना उसमें अपने एक राइट निकल के आएगा, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं Options.
ठीक है। अब जैसे समझ लो दिल्ली डेयर डेविल्स का मैच चल रहा है केकेआर के साथ में, ठीक है। अब जैसे मान लो मैंने बोला आज के दिन पे आईपीएल में एवरेज में 200 का वो चल रहा है, ठीक है, 200 का एवरेज में स्कोर चल रहा है, ठीक है, 200 के नीचे तो कुछ नहीं है। मैं बोलता हूं 200 के ऊपर जितना रन बनेगा, 200 के ऊपर जितना, मैंने बेसिकली मैंने एक स्ट्राइक फिक्स किया है, इसको बोलते हैं स्ट्राइक प्राइस या फिर एक्सरसाइज प्राइस, कि जिसके ऊपर या फिर नीचे जाने से मेरा ऑप्शन एक्सरसाइज होगा। ऑप्शन का हिंदी में मतलब क्या है? हक। माने मेरा मन होगा तो मैं करूंगा वरना नहीं करूंगा। I am having lot of options, मतलब क्या है, मैं इनमें से कोई भी चूज कर सकता हूं मेरा इच्छा के मुताबिक, ठीक है। तो ये जो स्ट्राइक फिक्स हुआ 200 का, अब मैं क्या बोल रहा हूं, 200 के ऊपर जाएगा तो हर एक रन का मेरे को 1 लाख रुपया चाहिए, हर एक रन का मेरे को 1 लाख रुपया चाहिए। नीचे गए, नीचे अगर बनाया, for example Delhi Daredevils batting कर रहा है, ठीक है, दिल्ली डेयरडेविल्स बैटिंग कर रहा है, तो मैं बोला नीचे, नीचे अगर गया तो मैं कुछ नहीं दूंगा। तो मैं क्या कर रहा हूं, सामने वाला से एक हक खरीद रहा हूं कि दिल्ली डेयरडेविल्स का बैटिंग चल रहा है तो ऊपर जाएगा तो हर एक रन के लिए 1 लाख रुपया, नीचे जाएगा तो कुछ नहीं, ठीक है, माने हम तुमको कुछ नहीं देगा।
सर ये लॉजिकली पॉसिबल
बता रहे लॉजिकली पॉसिबल है और ऐसा होता है। देखो मैं क्या बोल रहा हूं, 200 के ऊपर जाएगा तो हम हर एक रन का 1 लाख रुपया लेगा, नीचे जाएगा तो हम कुछ नहीं देगा, ठीक है। तो ये क्या हुआ, एक हक हुआ जो सामने वाला से खरीद रहे हैं। सामने वाले से क्या करें, हक खरीद रहे हैं, तो ये हक खरीदने का एक पैसा लगता है, एक हक खरीदने का पैसा लगता है। तो सामने वाला क्या बोलेगा, हम तुम्हारे संग ऐसा टाइप का कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करेंगे, हम तुमको ये हक बेचता है, हम तुमको, अभी अभी टॉस हुआ, दिल्ली डेयरडेविल्स बैटिंग चूज किया, बोला हम तुमको हक बेचता है कि 200 के ऊपर जितना रन बनेगा हम तुमको हर एक रन का 1 लाख रुपए देगा, नीचे जाएगा तो हम तुमसे 1 रुपए नहीं मांगेगा, लेकिन आज हमको 10 लाख रुपए अभी दो, ठीक है। तो ये जो बेसिकली हक का जो प्रीमियम हुआ, ये हक का प्रीमियम हुआ 10 लाख रुपया, चीज समझो। अब देखो इसमें दो पार्टी है, एक है ऑप्शन बायर और एक है ऑप्शन Seller. बायर कौन हुआ, जो हक खरीद रहा है, जो हक खरीद रहा है बोला कि हर एक रन ऊपर जाएगा तो हमको कितना चाहिए, 1 लाख रुपया चाहिए। अब फॉर एग्जांपल दिल्ली डेयरडेविल्स बनाया रन 205, ठीक है, तो क्या होगा, मैच्योरिटी पे सोचो, बैटिंग कंप्लीट 205 रन बनाया तो क्या होगा, पे ऑफ कितना मिलेगा, जो हक खरीदा है उसका गया कितना स्टार्टिंग में 10 लाख रुपया, क्योंकि हक खरीदा था, आया कितना 5 लाख, नेट नेट कौन जीता, नेट नेट कौन जीता, जो हक बेचा था, ठीक है। दिल्ली डेयरडेविल्स बनाया 190, खेला ही खत्म, जो हक जो बेचा, जो हक बेचा उसका 10 लाख रुपया पूरा घर में जाना कुछ नहीं। दिल्ली डेयरडेविल्स बनाता है 215, तो अब सोचो जो 5 लाख प्रॉफिट किसका,
जो हक खरीदा।
जो हक खरीदा उसका 5 लाख का प्रॉफिट है। लेकिन एक बात तुमको बताते हैं, ठीक है, एक बात हम तुमको बताते हैं, एक और एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, लॉटरी का।
ठीक है, लॉटरी का टिकट कितना में आता है? एक सौ रुपए में आता है, ठीक है। प्राइस मनी कितना है? एक करोड़, ठीक है। तो एक बात समझना, लॉटरी वाले का लॉटरी वाले का सिंपल सिस्टम है, कलेक्शन आएगा मान लो दस करोड़ का, तो वो मोटा मोटी दो करोड़ का प्राइस मनी देगा। लॉटरी वाले का सिंपल सिस्टम है। कोई भी चीज हो, कोई भी चीज हो, Seller is the winner. कोई भी चीज हो, Seller is the winner. आज हम पढ़ा रहे हैं, पैसा लेके पढ़ा रहा है, पच्चीस हजार रुपए लिया है, ठीक है, पच्चीस हजार रुपए तुमसे लिया है। एक बात बताओ, पच्चीस हजार जो तुमसे लिया है उसमें मेरा जीएसटी कटेगा पांच हजार रुपया, ठीक है, मेरा फैकल्टी एक्सपेंस है दस हजार रुपया, ठीक है, मेरा एक्सपेंस है पांच हजार रुपया, तो कितना आ रहा है? पांच हजार का प्रॉफिट आ रहा है ना भाई। Cost plus profit is the sale price, cost plus profit is the sale price. तो लॉटरी वाले का भी क्या हो रहा है? लॉटरी वाले का भी सेम चीज है, करोड़ों लोग लॉटरी खरीद रहे हैं, करोड़ों लोग लॉटरी खरीद रहे हैं ना। आज मान लो दस लाख लोग अगर सौ रुपया देता है ना तो दस करोड़ बनता है। दस लाख लोग सौ रुपए का लॉटरी का टिकट खरीद रहे हैं, प्राइस मनी कितने का लगेगा? सौ जन का लगेगा। उसमें अलग अलग होता है ना कि भाई सौ जन को इतना रुपया बांटेंगे, दस जन को इतना रुपया बांटेंगे, एक जन को एक करोड़ बांटेंगे, ऐसे करके होता है उसमें, ठीक है। तो बोलने का मतलब क्या है कि यहां पर जो लॉटरी सेलर है, जी समझो, लॉटरी का सिस्टम से समझो, लॉटरी में क्या होता है, एक करोड़ आएगा, एक करोड़ का इनफ्लो होगा, इसका क्या है, एक करोड़ का इनफ्लो, इनफ्लो बहुत बड़ा है, इनफ्लो बहुत बड़ा है, ठीक है, एक करोड़ का इनफ्लो आएगा, इसका जो प्रोबेबिलिटी है वो बहुत कम है, ठीक है। एक करोड़ का इनफ्लो आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, लेकिन सौ रुपया का आउटफ्लो हो जाएगा, इसका प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है। यही है ऑप्शन और कुछ नहीं है, ये समझना पड़ेगा, ठीक है। आज के बाद घर में कोई भी अगर F&O खरीद के कर रहा है तो बोलना मत करिए। प्रॉब्लम क्या पता है, हक खरीदने का पैसा बहुत कम लगता है। अरे भाई इसमें क्या हुआ, तुम सौ रुपए का लॉटरी का टिकट खरीदा, आया तो ठीक है, नहीं नहीं हुआ तो तुम, तुम्हारा माइंड में क्या चल रहा है, आया तो एक करोड़, गया तो कितना, सौ रुपया। पाने को पूरा आसमान, खोने को क्या, सौ रुपया। तो चलो खेलते हैं, सब लोग यही कर रहे हैं। ऑप्शन में भी यही होता है, तुम कितना प्रीमियम देके खरीद रहे हैं, तीन हजार, चार हजार, पांच हजार, छह हजार, दस हजार, सोच रहा है आएगा दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पांच लाख, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तुम तो हर दिन लॉटरी का टिकट फाड़ रहे हैं ना, तुम्हारा लॉटरी लगा क्या आज तक? कभी नहीं लगता है, ठीक है। अब इसमें और एक चीज समझो, बोलने का मतलब क्या है, सौ रुपए का आउटफ्लो मतलब Options में क्या होता है, एक छोटा अमाउंट खोने का, एक छोटा अमाउंट खोने का प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा होता है, एक छोटा अमाउंट खोने का प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा होता है, एक बड़ा अमाउंट पाने का प्रोबेबिलिटी बहुत कम होता है। This is for option buyer, ठीक है। हाँ, और एक चीज समझना, एक करोड़ का, अब और एक चीज समझना, सॉरी एक करोड़, सॉरी, अब जो लॉटरी खिला रहे हैं, लॉटरी कंपनी, लॉटरी कंपनी के बारे में सोचो, लॉटरी कंपनी के बारे में सोचो, या फिर जो इंश्योरेंस बेच रहा है, कोई भी चीज जो बेच रहा है, यहां पर भी क्या है, लॉटरी कंपनी के बारे में सोचो, लॉटरी कंपनी क्या कर रहा है, बिजनेस कर रहा है। लॉटरी कंपनी का सेट है कि भाई मेरे को दस लाख टिकट बेचना है, ठीक है, दस लाख टिकट बेचना है सौ रुपए का, मेरे को दस करोड़ का रेवेन्यू लाना है, मेरा एक्सपेंस है दो तीन करोड़ का, मेरा टैक्स इतना है, सब कुछ कट कुटा के मेरे को एक करोड़ रुपया बचेगा महीना में, ठीक है। तो बेसिकली वो अपना पूरा चैनल सेटिंग किया है, बहुत लोग को हायर किया है, जो लोग लॉटरी का टिकट सब बेच रहे हैं। तो लॉटरी जो कंपनी जो है, जो लॉटरी जो बेच रहा है, उसका क्या है, उसका क्या है, स्मॉल अमाउंट आएगा, स्मॉल अमाउंट आएगा, स्मॉल अमाउंट आएगा, ठीक है, स्मॉल अमाउंट आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है, स्मॉल अमाउंट का इनफ्लो होगा, इसका प्रोबेबिलिटी है हाई, ठीक है। क्योंकि आज एक बात सोचो ना, हम, हम एक टीचर है, ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, पढ़ा के पैसा कमा रहे हैं, तो नॉर्मल अमाउंट आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, ठीक है, एंड ह्यूज आउटफ्लो हो जाएगा, ह्यूज आउटफ्लो हो जाएगा, इसका प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। चीज समझो, अब ये समझो Seller के पॉइंट ऑफ व्यू से। इंश्योरेंस कंपनी का एग्जांपल ले लो, ठीक है, इंश्योरेंस कंपनी क्या कर रहा है, दस हजार रुपए में बहुत लोग को, बहुत लोग को इंश्योरेंस पॉलिसी बेच रहा है, ठीक है, कि भाई आप जब मरेंगे हम आपको एक करोड़ रुपए देंगे। यही तो है, ये भी तो लॉटरी है, इंसान का जीवन का लॉटरी तो है भाई। हम दस हजार रुपए लेगा, तुम मरेगा, तुम्हारा डिपेंडिंग हम कितना देंगे, एक करोड़, ये बोल के पॉलिसी बेच दिया। इतना लोग को पॉलिसी, बहुत लोग को पॉलिसी बेच दिया। अब उसका जो सारा कैलकुलेशन है वो एस्टिमेशन पे टिका हुआ है। एस्टिमेशन पे टिका हुआ है का मतलब क्या है, एस्टिमेशन पे टिका हुआ है का मतलब क्या है कि भाई वो सोचा पचास लोग मरेंगे, ठीक है, अगर सौ मर गया तो नुकसान, दो सौ मर गया तो बहुत बड़ा नुकसान, हजार मर गया तब तो बस कंपनी खत्म। बट क्या हजार मरेगा? इतना बड़ा पैंडेमिक चला गया, क्या हजार मरेगा? ये सोचना पड़ेगा। तो इंश्योरेंस कंपनी के लिए सोचो, एक बहुत बड़ा अमाउंट वो खोएगा, इसका प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, ठीक है, और छोटा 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 प्रॉफिट कमाएगा, इसका प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है। छोटा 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 प्रॉफिट कमाएगा। तो Option Seller के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, केकेआर और डीडी वाला जो मैच चल रहा था, दस लाख रुपया हम बोले Option का प्रीमियम है, ठीक है, वो दस लाख रुपया, वो दस लाख रुपया बार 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 कलेक्ट करेगा। एक दिन में दो मैच होता है, एक दिन में दो मैच होता है और लाइन से सौ मैच चलता है, समझा? एक दिन में दो मैच और सौ दिन मैच चलता है, मतलब मान लो दो सौ मैच में वो दस लाख दस लाख दस लाख दस लाख दस लाख दस लाख कलेक्ट कर रहा है। किसी एक में बहुत बड़ा, मान लो क्रिस गेल बैटिंग कर रहा है, तीन सौ रन मार दिया, तुम समझो, वो 200 बार, वो 200 बार कलेक्ट करेगा 10 लाख, ठीक है। मोटा मोटी उसको पता ही है, मोटा मोटी वो सारा एस्टिमेशन कर रखा है। वो लास्ट, वो एस्टिमेशन कैसे किया होगा, लास्ट जितना भी सारा टी ट्वेंटी मैच हुआ है सब स्कोर का एवरेज निकाला होगा, स्टैंडर्ड डिविएशन निकाला होगा, वहाँ से एक वो स्ट्राइक प्राइस होना 200 का, ठीक है। 200 के नीचे तो खेला ही खत्म है, 200 के नीचे तो पूरा पूरा 10 लाख उसका, ठीक है। 200 के ऊपर भी, 200 के ऊपर भी, 210 के ऊपर भी उसका पे ऑफ चालू होगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, वो क्रिस गेल मान लो जैसे अब की बार आरसीबी बनाया था 3-4 मैच में 275, तो भाई 275 कितना मैच में बनेगा?
दो तीन।
275 भी अगर बना तो उसका आउटफ्लो कितना हो रहा है, 65 लैक्स का, मतलब नेट नेट नुकसान। तुम चीज समझो, 210 तक तो ही प्रोटेक्टेड, तो option seller will earn a good profit, मतलब अच्छा profit, small money, small money, ठीक है, इसका प्रोबेबिलिटी हाई है। And option seller is going to lose a very large amount of money, इसका प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, in the extremes, in the tails. आज बैंक क्या कर रहा है, बैंक लेवरेज लेके रखा है, बैंक छोटा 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 डिपॉजिटर्स का पैसा, अ, लोन पे दे रहा है, ठीक है। आज जैसे मान लो स्कैम बाहर आता है, ठीक है,
वो वाला भी एक डाउट है लॉटरी वाला।
आज जैसे मान लो बैंक क्या कर रहा है, बैंक हो गया, इंश्योरेंस कंपनी हो गया, ठीक है, स्टॉक मार्केट, कुछ भी ले लो, ठीक है। अब बैंक क्या कर रहा है, बैंक छोटा छोटा डिपॉजिटर का पैसा ले रहा है, लोन दे रहा है, ठीक है। बैंक क्या किया, 1 करोड़ लोग से 100 रुपए का डिपॉजिट लिया एंड एक करोड़ 100 करोड़ हुआ, एंड क्या कर रहा है, 1 करोड़ का लोन दे दिया 100 लोग को। यही तो कर रहा है ना बैंक, 1 करोड़ लोगों से 100 रुपए का डिपॉजिट ले रहा है और 1 करोड़ 100 लोग को दिया। अब इसमें से कितना लोग डिफॉल्ट करेगा, 2 लोग डिफॉल्ट, उसको पता है कितना लोग डिफॉल्ट करेगा। तो वो अल्टीमेटली क्या हो रहा है चीज समझो, bank will lose a very large amount of money, कि भाई कोई पैसा नहीं दे रहा है, जितना लोग को दिया सब लोग फालतू, जैसा यूएस में हुआ था, ठीक है। तो bank will lose a very large amount of money, इसका जो प्रोबेबिलिटी है बहुत कम है, ठीक है। And bank will earn good amount of money, छोटा अमाउंट ऑफ मनी, इसका प्रोबेबिलिटी हाई है, ठीक है। तो कोई भी चीज, जैसे मान लो तुम सट्टाबाजी में बात करो, लॉटरी में, लॉटरी में बेसिकली क्या है, लॉटरी, लॉटरी हम जो खरीद रहे हैं, लॉटरी बायर का is exactly same as option buyer, कि भाई लॉटरी में क्या हम सौ सौ रुपए देके खरीद रहे हैं, that is the premium that I am paying, कि पाने को क्या है 1 करोड़, जाने को कुछ नहीं, जीरो, 100 रुपए जो खाया खाली वही किया ना।
सर लॉटरी कंपनी और इंश्योरेंस कंपनी में एक डिफरेंस भी तो हो गया। जैसे एक करोड़ का वो जब कमा रहा है तब तो उसको पता है कि उसको एक अगर दस लोग भी लॉटरी वाला तब भी उसमें से उन लोग को लॉटरी सिस्टम वाइज एक जन को एक करोड़ देना ही होगा।
क्या हम्म।
बट इंश्योरेंस कंपनी में ऐसा थोड़ी होता है, सब
हाँ वो ठीक है, but concept explanation, concept explanation मैं तुमको बता रहा हूं। बहुत बार क्या होता है, उतना टिकट्स नहीं बिकता है, वो लोग यही दिखाता है, वो लोग यही दिखाता है कि भाई देखो मेरे को इतना कलेक्शन हो रहा है, मैं इतने का प्राइस मनी दे रहा हूं, ठीक है। अब जैसे लॉटरी भी अलग, नहीं नहीं तुम गलत समझ, लॉटरी भी बहुत तरीके का होता है, लॉटरी भी बहुत तरीके का होता है। लॉटरी में ऐसा भी होता है जैसे एक कार्ड्स का लॉटरी होता है, प्लेविन जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या है, जैसे मान लो हम, हम देखा हुआ है, खेला नहीं है, जैसे मान लो ये कंप्यूटर है, ठीक है, हम लोग के घर के बगल में ही था, तो उसमें क्या होगा, हर दो मिनट में लॉटरी होता है, चीज समझो, हर दो मिनट में लॉटरी होता है, सारा पत्ता है, तुमको कोई एक पत्ता पे बेट करना है, खाली उस स्टोर का सोचो, ठीक है। इक्का पे बेट लगा, इक्का पे बेट लगा, इक्का पे मान लो एक हजार रुपए का बेट लगा, ठीक है, वो बोलेगा एक का डबल, एक का डबल देगा, ठीक है। और उस दो मिनट के दौरान उसका इक्का पे हजार रुपए का बेट लगा, अब बाकी सब में पांच सौ का बेट लगा है, माने total inflow is how much, fifteen hundred, ठीक है। बट अब क्या होगा, अगर इक्का आ गया तो उसको पे आउट कितना करना पड़ेगा, दो हजार। तुम चीज समझो, वो, वो लोग सारा ऑड्स कैलकुलेट कर लेता है,
रूलेट में भी तो सेम ही चीज होता है।
वही मैं बता रहा हूं। तो वैसा नहीं है। तो रौले में जैसे मैं गया था तो वहां पर क्या है कि तुम कितन, एक में तुम कितना भी बेट लगा सकती हो, और वो आगे तो वो लोग का पे आउट ज्यादा होता ही है, तो वो चीज है, ठीक है। बट ये चीज सोचो, हमेशा Seller is the winner, ठीक है। बाय, अब जैसे मान लो लेस का चिप्स का पैकेट है, ठीक है, तुमको अगर दो ऑप्शन देगा कि भाई पांच रुपए में खाली हवा मिलेगा, खाली लेस का पैकेट मिलेगा, उसमें चिप्स नहीं है, और दस रुपए में चिप्स भी मिलेगा हवा भी मिलेगा, तो तुम क्या लेगा? दस। लेकिन लोग क्या करते हैं पता है, लोग खाली स्टॉक मार्केट में लोग क्या करते हैं, खाली वो हवा खरीदते हैं। तो मैं तुम लोग समझाऊंगा। So basically don't get option buyer क्यों अट्रैक्ट होता है? ऑप्शन बायर को यह बोला जाता है ना कि सर देखिए आपको खोने को कितना रुपया है, दो हजार, तीन हजार, चार हजार, आएगा तो कितना, आएगा तो कितना, एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पांच लाख, बट ऐसा होता नहीं है, ठीक है ना। बट ऑप्शन Seller क्या कर रहा है, वो कंसिस्टेंटली पैसा लगा रहा है। क्यों? क्योंकि ऑप्शन Seller का मार्जिन लगा हुआ है। स्टॉक मार्केट में क्या होता है, ऑप्शन Seller का मार्जिन लगता है। एक ऑप्शन बाय करने के लिए तुमको चाहिए पांच हजार रुपया, लेकिन वही ऑप्शन सेल करने के लिए तुमको चाहिए दो लाख रुपया, ठीक है। तो तुम अपना कैपिटल लगाया दो लाख रुपया, ठीक है, क्योंकि सबको तो डर लग रहा है ना। तुम चीज समझो, बायर का तो लॉस लिमिटेड है, बायर का लॉस तो लिमिटेड है ना। तुम जो दस लाख रुपए दे दिया, तुम जो दस लाख रुपए दे दिया, तुम दस लाख रुपए दे दिया, किसको दे दिया? तुम सामने वाला को दस लाख रुपए दे दिया, हम बायर है, हम, हम राइट बायर है, तो मेरा तो अब नुकसान is limited to दस लाख रुपया, बट Seller यही मान लो तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ रन मार दिया, समझ रहे हैं, तो उसको मार्जिन रखना पड़ता है।
अब जैसे देखो बहुत सिंपल है, ऑप्शन में क्या होता है ना, ऑप्शन में दो पार्टी होता है, एक है तुम्हारा बायर और एक है तुम्हारा Seller, ठीक है। अब एक चीज समझो, बायर के पास में राइट है बट कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, ठीक है। बायर के पास में हक है बट कोई ऑब्लिगेशन नहीं है। ये प्रीमियम देगा, इसका पे ऑफ मतलब मैच्योरिटी पे कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर मैच्योरिटी पे he will see his position, if he is in a better position then only he will execute the order ना, और else he will leave it. If the score is 205 then only he will say 5 lakh they. If the score is 202 then only he will say 2 lakh they. If the score is 198 he will not even call the person, ठीक है। यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर आप हक का पैसा दे रहे हो, इसको पैसा मिल रहा है। ये क्या बोलेगा, तूफान आ जाए, तूफान आ जाए मतलब ये बोलेगा भाई आज तो ऐसा बैटिंग दिखाओ कि बस, क्योंकि इसको पता है कि सब अगर मार धाड़ के खेलेगा तो या तो 400 बनेगा या फिर 100 बनेगा, बीच का चीज नहीं। ये बोलेगा टुकुस टुकुस मत खेलो, या तो मारो मारो, हर बॉल में छक्का मारो, क्योंकि ये अगर मान लो स्कोर 100 आता है, चीज समझो, अगर मान लो स्कोर 100 आता है तो भी इसका लॉस कितना है, 10 लाख। स्कोर 50 आता है तो भी इसका लॉस कितना है, 10 लाख। तो ये चाहेगा तूफान आ जाए, बट ये क्या बोलेगा, आराम आराम से खेलो, टिक के खेलो, या फिर कम में तुम आउट हो जाओ। इस Seller, Seller, Seller का मतलब Seller हेट्स वोलैटिलिटी, Seller को वोलैटिलिटी बिल्कुल पसंद नहीं है, वो चाहेगा एकदम मार्केट थम जाए। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल स्टॉक में कैसा होता है ये चीज, एग्जांपल के लिए ठीक था, स्टॉक में देखो, जैसे मान लो आईटीसी है, ठीक है, आईटीसी का सीएमपी चल रहा है 500 रुपया, ठीक है। मैंने क्या बोला, मैंने अपसाइड का ऑर्डर लगाया, ठीक है, Call Option बोलते हैं, Call Option. मैंने स्ट्राइक चूज किया 500 का ही, ठीक है। ये स्ट्राइक अलग-अलग हो सकता है, ये 300, 400, 500, 600, 700 कुछ भी हो सकता है। मैंने इसके ऊपर जाने से पैसा चालू होगा, और मैंने इसके लिए प्रीमियम दिया है, मैंने इसके लिए प्रीमियम दिया है 50 रुपया, या फिर मान लो 50 रुपया तो ज्यादा हो गया, मैंने इसके लिए प्रीमियम दिया मान लो 20 रुपया, मैंने इसके लिए 20 रुपया प्रीमियम दिया है, ठीक है। मेरा बात एकदम ध्यान सुनना, मैं बोल रहा हूं I am the option buyer. Call मतलब क्या, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा। दो टाइप का बेटिंग होता है, अपसाइड और डाउन साइड, ठीक है। डाउन साइड बेटिंग को बोलते हैं पुट, अपसाइड बेटिंग को बोलते हैं कॉल, ठीक है। तो पुट का मतलब क्या हो गया, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, कॉल मतलब ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा बायर के लिए। Seller के लिए ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, कॉल पुट, ठीक है। तो अब जैसे सोचो एट मैच्योरिटी, मान लो एक महीने का ऑप्शन है, at maturity the price is 600, ठीक है, तो मेरे को पे ऑफ कितने का आएगा? हंड्रेड। मैंने प्रीमियम कितना दिया? बीस। तो ये अस्सी रुपया मेरे को कौन देगा? Option seller. तो Seller के लिए it is a obligation but not a right. अगर बायर चाहेगा तो वो एग्जीक्यूट करेगा, नहीं तो वो नहीं करेगा, बट Seller मना नहीं कर सकता है अगर बायर एग्जीक्यूट करना चाहता है तो। ठीक है ना? सो बेसिकली बहुत सिंपल है। ठीक है, लिखो लिखो, सबसे पहले लिखना Call Option. लिखो, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, पुट ऑप्शन, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा। ये हो गया बायर पॉइंट ऑफ व्यू से। Seller पॉइंट ऑफ व्यू से सेम होगा, Seller पॉइंट ऑफ व्यू से रिप्लेस आएगा विथ जाएगा। ठीक है, यहां तक सबको समझ में आ रहा है? यस और नो, कोई भी दिक्कत? ये सब तो बेटिंग का टर्मिनोलॉजीज हो गया। ठीक है, अब इसको हम लोग समझते हैं एक्चुअल में क्या है ये चीज, क्यों ऐसा करते हैं। ठीक है, ठीक है, ध्यान देना। Call Option का मतलब क्या है? Right to buy. Put option का मतलब क्या होता है? राइट टू सेल। ठीक है, अगर मेरा इच्छा करेगा तो हम तुमसे ये सामान खरीदेंगे, this is Call Option. अगर मेरा इच्छा करेगा तो हम तुमको ये सामान बेचेंगे, ठीक है, this is put option. Right to buy, right to sell. अब एक चीज समझो, एक एग्जांपल देखो। मैंने क्या बोला, आईटीसी कंपनी है, ठीक है, उसका करंट मार्केट प्राइस है मान लो पाँच सौ दो, ठीक है। मैंने क्या किया, Call Option बाय किया है, प्रीमियम मैंने दिया है बीस रुपया का, ठीक है, एंड एक स्ट्राइक प्राइस होता है कि किस, किसके ऊपर डिसाइड होगा, मैंने किसको देखना है मैच्योरिटी पे, किस चीज को देखना है, किस चीज को देखना है। मैंने यहां पर डिसाइड किया 500, ठीक है। ये बेसिकली ये दोनों जब सेम होता है इसको बोलते हैं एट द मनी, ठीक है। अब एक चीज समझो, इसका मतलब क्या है हिंदी में देखो, अगर मेरा मन करेगा तो, अगर मेरा मन करेगा तो हम आईटीसी कंपनी का शेयर 500 में बाय करेगा मैच्योरिटी पे, ठीक है। अब मैच्योरिटी पे मेरा मन कब करेगा, चीज समझो, जब आईटीसी कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो 500 के ऊपर रहेगा। क्योंकि देखो कॉपी कर लो पहले इसको, ठीक है, हाँ। अब देखो मैच्योरिटी पे कुछ प्राइसेस लेते हैं, साढ़े चार सौ, पाँच सौ, पाँच सौ दस, पाँच सौ तीस, ये चार प्राइस में अपना समझ में आ जाएगा। साढ़े चार सौ हो जाता है शेयर प्राइस, ठीक है। अब एक बात बताओ, जो चीज मार्केट में साढ़े चार सौ को मिल रहा है वो हम तुमसे पाँच सौ में क्यों खरीदेगा? तो हम बोलेगा भैया मेरे को अपना ऑप्शन को एक्सरसाइज नहीं करना है, तो ऑप्शन हो जाएगा लैप्स। जब पाँच सौ रहेगा हम बोलेंगे जो चीज मार्केट में पाँच सौ को मिल रहा है हम तुमसे क्यों ले, एक ही बात हो गया, हटाओ। पाँच सौ दस, जो चीज मार्केट में पाँच सौ का मिल रहा है वो हम तुम, सॉरी, जो चीज मार्केट में पाँच सौ दस का मिल रहा है वो हम तुमसे कितना में खरीद सकता है, पाँच सौ में। तो मेरे को प्रॉफिट कितने का हो रहा है, दस रुपया का। लेकिन ये दस रुपए का प्रॉफिट कमाने के लिए हम कितना रुपया दिया, बीस। देख लो जो मेरा ऑप्शन का प्रीमियम था बीस रुपया, तो नेट नेट मेरे को क्या हो गया, नुकसान हो गया कितने रुपए का, दस रुपए का। जो चीज मार्केट में पाँच सौ तीस का मिल रहा है वो चीज हम तुमसे कितना में ले सकता है, पाँच सौ में। इस हक का पैसा हम कितना दिया था, बीस रुपया।
दस रुपया
तो अभी मेरे को तीस रुपए का प्रॉफिट हो रहा है, बट बीस रुपया मेरा गया तो दस रुपया।
समझा? ये हो गया बेसिकली ऑप्शन बायर का चीज, समझो, ठीक है। तो अब एक चीज समझो, ये वाला जो स्टार्टिंग है ना, ये उसका पे ऑफ है, ये उसका पे ऑफ है और ये उसका प्रॉफिट है। तो पे ऑफ कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, या तो जीरो होगा या फिर पॉजिटिव होगा। ऑप्शन बायर का पे ऑफ कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है। अब जैसे जो, जो चीज मार्केट में साढ़े चार सौ को मिल रहा है वो चीज हम तुमसे पांच सौ में क्यों खरीदेगा? तो ऑप्शन लैप्स हो गया, ठीक है।
इसलिए बचा
एक और देखो, एसबीआई का हम लोग शेयर प्राइस देखे थे आठ सौ चल रहा था, ठीक है। स्ट्राइक प्राइस मान लेते हैं एट फिफ्टी। स्ट्राइक प्राइस का मतलब क्या होता है, किसके ऊपर या फिर नीचे सट्टाबाजी होगा, ठीक है। तो के हो गया साढ़े आठ सौ, प्रीमियम मान लो तीस रुपया हम दिया है, ठीक है। अब मैच्योरिटी पे क्या होता है ध्यान देना, मैच्योरिटी पे शेयर प्राइस होता है छह सौ, सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, हजार, ठीक है। अब देखो मैंने क्या किया है, मैंने कॉल बाय किया है। तो जो चीज मार्केट में, चीज सुनना, इससे सारा एग्जांपल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। जो चीज मार्केट में छह सौ का मिल रहा है वो हम, देखो मेरा बात समझो, मैंने क्या बोला, स्ट्राइक प्राइस, स्ट्राइक प्राइस पे गौर करना, साढ़े आठ सौ है। स्ट्राइक प्राइस का मतलब क्या होता है, किस पे मेरा ट्रेड एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। Call option का मतलब क्या होता है, right to buy, right to buy, right to buy कितना पे, छह सौ पे, आठ सौ पे कि साढ़े आठ सौ पे, साढ़े आठ सौ पे। Right to buy, right to sell strike price पे होगा, ठीक है। तो जो चीज मार्केट में छह सौ का मिल रहा है वो क्या हम तुमसे साढ़े आठ सौ में खरीदेगा? नहीं, तो लैप्स हो गया। सात सौ में खरीदेगा? नहीं। आठ सौ में खरीदेगा? नहीं। जो चीज मार्केट में, जो चीज, मैं भूल से उल्टा बोल दिया, सॉरी, जो चीज मार्केट में छह सौ का मिल रहा है वो हम तुमसे साढ़े आठ सौ में नहीं खरीदेगा। जो चीज मार्केट में सात सौ का मिल रहा है वो हम तुमसे साढ़े आठ सौ में नहीं खरीदेगा। जो चीज मार्केट में आठ सौ का मिल रहा है वो हम तुमसे साढ़े आठ सौ में नहीं खरीदेगा। जो चीज मार्केट में नौ सौ का मिल रहा है वो हम तुमसे साढ़े आठ में खरीद के कितना रुपया कमाएगा? पचास। और ये पचास रुपया कमाने के लिए हम प्रीमियम दिया तीस रुपया, ठीक है।
ट्वेंटी प्रॉफिट
जो चीज मार्केट में एक हजार रुपया का मिल रहा है वो हम तुमसे साढ़े आठ सौ में खरीद के एक सौ पचास रुपया का कमाएगा, minus thirty is one twenty.
thirty one
समझा? तो इसीलिए हम बोला कि जो ऑप्शन खरीदता है उसका पे ऑफ कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, ठीक है। एक और एग्जांपल देखो, पुट बाय किया है, ठीक है, इंफोसिस का, ठीक है, इंफोसिस का जो सीएमपी चल रहा है मान लो पंद्रह सौ, ठीक है, स्ट्राइक प्राइस डिसाइड हुआ 1400, ठीक है, एंड प्रीमियम जो दिया 120 रुपया, ठीक है, पुट बाई किया, पुट, पुट बाई किया है, तो मैच्योरिटी पे प्राइसेस लिख रहे देख लो, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, ठीक है। पुट बाई किया, पुट का मतलब होता है right to sell, right to sell at a specified price. तो बेसिकली मैंने एक हक खरीदा है कि भाई मेरा इच्छा करेगा तो हम तुमको इन्फोसिस का एक शेयर बेचेगा, कितना में बेचेगा, 1400 में बेचेगा। चीज समझो, मेरा इच्छा करेगा तो हम तुमको इन्फोसिस का शेयर बेचेगा, कितना में बेचेगा, 1400 में बेचेगा, और इसके लिए हम प्रीमियम दिया है तुमको कितना, 120। मतलब अगर मेरा इच्छा करेगा तो हम तुमको बेचेगा ले, और तुमको लेना पड़ेगा। तो right for me but obligation for you, it's a right for the buyer but obligation for the seller. Future forward में क्या होता था, दोनों तरफ ऑब्लिगेशन है, ऊपर गया तो भी ऑब्लिगेशन है, नीचे गया तो भी ऑब्लिगेशन है। वो लोग क्या किया, उसको हटाया और मिला के ऑप्शन बनाया। बोला जब ऊपर जा रहा था तो मजा आ रहा है, फ्यूचर में मान लो बाय किया, बाय तो ऊपर जाने से तो मजा आ रहा है, नीचे जाने से दुख हो रहा है ना। पुट ऑप्शन में क्या हो रहा है, पुट ऑप्शन में क्या हो रहा है, पुट ऑप्शन में राइट टू सेल है कि भाई मार्केट अगर नीचे गया तो शेयर का दाम नीचे जाएगा, लेकिन हम हक खरीदा कि हम तुमको उतना ही दाम में बेचेगा, ठीक है। तब देखो मार्केट में जो चीज 1100 में बिकेगा वो हम तुमको क्या 1400 में बेचेगा? The answer is yes, हम तुमको 1400 में बेचेगा। क्योंकि अब, अब इसमें साइकोलॉजी सोचो, हम बोल रहे हैं हम 1100 में मार्केट में लेके 1400 में तुमको बेचेगा, तो कितने का मेरे को प्रॉफिट होगा, 300 पे ऑफ 300 का होगा, और ये 300 कमाने के लिए मैंने 120 रुपए खर्चा कर दिया। जो चीज मार्केट में, जो चीज मार्केट में 1200 का बिक रहा है वो चीज हम तुमको क्या 1400 में बेचेगा?
Same
यस।
two hundred minus one twenty.
जो चीज मार्केट में 1300 का बिक रहा है वो क्या हम तुमको 1400 में बेचेगा?
हाँ। अच्छा नहीं, बीस का।
आराम, अरे समझ नहीं रहा है, वो तो, वो तो स्टार्टिंग में चला गया, अब रिकवरी तो करना पड़ेगा ना, वो तो एकदम स्टार्टिंग में ही चला गया, ठीक है। तो जो चीज मार्केट में 1300 को बिक रहा है वो हम तुमको 1400 में बेचेगा, तो 100 रुपया आएगा बट 120 रुपया मेरा स्टार्टिंग में चला गया। 1400 1400 में नहीं करेगा, क्योंकि जो चीज मार्केट में 1400 को बिक रहा है हम तुमको 1400 में बेच के क्या करेगा, ठीक है। 1500 में भी नहीं बेचेगा, 1600 में भी नहीं बेचेगा। तो इन तीनों ही केस में मेरा क्या हो जाएगा, क्योंकि ये तो स्टार्टिंग में लग गया ना, ये 120 रुपया तो स्टार्टिंग में लग गया।
तो पहले केस के लिए भी हुआ ही था, लगा ही था।
हाँ हाँ मैं किया नहीं, मैं किया नहीं वहां पर, ठीक है। तो यहां पर क्या आ रहा है, 180, यहां 80, ठीक है, यहां माइनस ट्वेंटी, यहां माइनस वन ट्वेंटी, यहां माइनस वन ट्वेंटी एंड सेम।
अस्सी।
चीज समझा? एक और एग्जांपल देखो। अब जैसे मान लो बैंक निफ्टी है,
सर सेलर किसको?
Seller किसी को, Seller तो प्रीमियम कलेक्ट कर रहा है ना, because वो तो हक बेच रहा है, एक हक खरीद रहा है और एक हक और एक हक बेच रहा है। Seller किसी को प्रीमियम क्यों देगा? Seller तो बल्कि रिस्क ले रहे हैं ना, एंड जो रिस्क पास ऑन कर रहा है उसको प्रीमियम देना है, उसको जो रिस्क ले रहा है।
तो हम लोग वहाँ पे वन ट्वेंटी माइनस क्यों करें? वो तो Seller का इनकम है ना।
नहीं Seller तो मैं बोला ही नहीं, मैं तो बायर बोला, पी प्लस किया,
अच्छा।
मैं तो पी प्लस बोला ना, ठीक है। अब जैसे मान लो बैंक निफ्टी कल हम लोग देखे थे 53,000 का चल रहा है, ठीक है। बैंक निफ्टी हम लोग देखे थे 53,000 का चल रहा है और अपना जो के है वो है 54,000 स्ट्राइक। मैंने क्या किया है, कॉल बाय किया है, ठीक है। और इसके लिए मैंने क्या किया है, प्रीमियम दिया है ढाई सौ रुपया का, ठीक है। अब जैसे मान लो मैच्योरिटी पे प्राइसेस देख लो, मैच्योरिटी पे प्राइसेस देख लो, 52,000, 51,000, ओ उल्टा कर दिया एक मिनट को। मैच्योरिटी पे प्राइसेस देख लो 51,000, ठीक है, ध्यान देना। मैं बोलता हूं इंडेक्स है बेसिकली, इसको बाय सेल नहीं बोलेंगे, देखो चीज समझो। मैं बोलता हूं जो Call Option है ना, तो बाय, राइट टू बाय, तो जो चीज मार्केट में, जो चीज मार्केट में 51,000 का मिल रहा है वो क्या हम तुमसे 54,000 में खरीदेगा? चीज सोचो ना, ये स्ट्राइक है ना, ये स्ट्राइक है। जो चीज मार्केट में 51,000 का मिल रहा है वो क्या हम तुमसे 54,000 में खरीदेगा? The answer is no. 52,000 में जो चीज मार्केट, जो चीज मार्केट में 52,000 का मिल रहा है वो क्या हम तुमसे 54,000 में खरीदेगा? नहीं। जो चीज मार्केट में 53,000 का मिल रहा है वो क्या हम तुमसे 54,000 में खरीदेगा? सेम ही बात हो गया यहां पर भी, जो चीज मार्केट में 55,000 का मिल रहा है वो हम तुमसे 54,000 में खरीद के हजार रुपया का प्रॉफिट पे ऑफ कमाएगा। और इन सब में मेरा प्रीमियम कितना लगा, ढाई सौ, ढाई सौ, ढाई सौ, ढाई सौ, ढाई सौ। तो अल्टीमेटली मेरे को सब में ढाई ढाई सौ का नुकसान हो गया। ये मेरा हो गया पे ऑफ, ये मेरा हो गया प्रीमियम, और दोनों को पे ऑफ से प्रीमियम को माइनस करेंगे तो मेरा आएगा प्रॉफिट, ठीक है। तो यहां पर आ रहा माइनस ढाई सौ सब में आ रहा है, खाली लास्ट वाले में क्या आएगा, साढ़े सात सौ पॉजिटिव, ठीक है। अब देखो कितना कॉम्प्लेक्स लग रहा है ना, अब थॉट प्रोसेस को थोड़ा चेंज करते हैं। यही सेम क्वेश्चन, मान लो निफ्टी है, निफ्टी चल रहा है मान लो पच्चीस हजार, ठीक है, स्ट्राइक डिसाइड हुआ तुम्हारा चौबीस हजार, ठीक है, प्रीमियम पे किया डेढ़ सौ, ठीक है, और मैंने क्या किया, Call Option बाई किया है, ठीक है। तो लेवल्स देख लो एक बार क्या क्या हो सकता है मैच्योरिटी पे। मैच्योरिटी पे इंडेक्स का लेवल्स देख लो। आ, चालू करते हैं अपन तेईस हजार से, ठीक है, चालू करते हैं अपन तेईस हजार से, तेईस हजार, चौबीस हजार, पच्चीस हजार, छब्बीस हजार, सत्ताईस हजार, ठीक है, ध्यान देना। अब देखो मैं बोला ऊपर जाने से Call Option का मतलब क्या है और पुट ऑप्शन का मतलब क्या है। ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा। बाई किया है तो ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, सेल किया है तो, ठीक है। तो Call Option बाई किया है तो ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा क्या पॉइंट से देखना है, स्ट्राइक से देखना है, स्ट्राइक से देखना है, ठीक है। तो कितना है, तेईस हजार है, तो ऊपर जाएगा जब चौबीस हजार के तब ना मेरा पे ऑफ चालू होगा। एक बात बता देते लाइन से सुनना, चौबीस हजार के ऊपर मेरा पे ऑफ चालू और चौबीस हजार एक सौ बीस के ऊपर मेरा प्रॉफिट चालू, ठीक है। स्टार्टिंग में मैंने डेढ़, sorry I am really sorry, चौबीस हजार के ऊपर मेरा पे ऑफ चालू एंड चौबीस हजार एक सौ पचास के ऊपर मेरा प्रॉफिट चालू, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में कितना रुपए दे दिया है, डेढ़ सौ। क्यों दिया? क्योंकि मेरे को हक खरीदना था कि अगर चौबीस हजार के ऊपर जाएगा तो हमको डिफरेंस मिलना चाहिए, नीचे जाएगा तो हम कुछ नहीं देगा, उसका हक का प्रीमियम बताओ डेढ़ सौ रुपए आया, ठीक है। आओ, तो तेईस हजार पे ऑप्शन हो जाएगा लैप्स, चौबीस हजार पे मतलब नहीं है। पच्चीस हजार पे क्या होगा, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा तो कितना का डिफरेंस आएगा, एक हजार का डिफरेंस आएगा। अभी माइनस नहीं करेंगे, रुक जाओ, यहां पर लिख दिया डेढ़ सौ, डेढ़ सौ सब में लिख दिया, ठीक है। छब्बीस हजार में कितना का डिफरेंस आएगा, दो हजार, यहां पर कितने का आएगा, तीन हजार का, ठीक है। उसके बाद में इधर देखना, यहां पर आएगा तुम्हारा माइनस वन फिफ्टी, यहां पर भी आएगा वन फिफ्टी नेगेटिव, ठीक है। यहां कितना आएगा, एट फिफ्टी पॉजिटिव,
हाँ।
फिर उसके बाद क्या आएगा यहां पर एटीन फिफ्टी और यहां पर आएगा अट्ठाईस सौ पचास, समझा?
एट फिफ्टी।
ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, ठीक है। एक और देखो, अब P plus किया है, ठीक है, जैसे मान लो इंडसइंड बैंक, ठीक है, जैसे मान लो सीएमपी चल रहा है चौदह सौ, ठीक है, स्ट्राइक डिसाइड हुआ तेरह सौ पचास और जो प्रीमियम पेमेंट हुआ है वो हुआ है सत्तर रुपए का, ठीक है। प्राइसेस देख लो, प्राइसेस देख लो, ग्यारह सौ, बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ, ठीक है, ये प्राइसेस है। अब पुट में समझ लेना, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, क्या चीज से डिफरेंस आएगा, स्ट्राइक से डिफरेंस आएगा, ठीक है। तो यहां पर देखना, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, तो तेरह सौ पचास के नीचे गया है, कितना नीचे गया है, तेरह सौ पचास के कितना नीचे गया है, तेरह सौ पचास के कितना नीचे गया है, ढाई सौ, तेरह सौ पचास के कितना नीचे गया? ढाई सौ, टू फिफ्टी। तो मेरा पे ऑफ क्या हो जाएगा? टू फिफ्टी। माने मैं ये बोलना चाहता हूं कि तेरह सौ पचास के नीचे मेरा पे ऑफ चालू, तेरह सौ पचास के नीचे मेरा पे ऑफ चालू, एंड कितने के नीचे मेरा प्रॉफिट चालू? बारह सौ अस्सी, बारह सौ अस्सी, क्योंकि सत्तर रुपए का प्रीमियम दिया है ना। तेरह सौ पचास के नीचे पे ऑफ चालू एंड बारह सौ अस्सी के नीचे प्रॉफिट चालू, ठीक है। तो ढाई सौ यहां कितना आएगा बताओ, यहां कितना आएगा? वन फिफ्टी, यहां कितना आएगा? फिफ्टी, चौदह सौ पे लैप्स, पंद्रह सौ पे लैप्स, सोलह सौ पे लैप्स। इन सब के लिए मैंने प्रीमियम कितना दिया है? सत्तर नेगेटिव सब में आएगा। मेरा प्रॉफिट कितना आएगा? एक सौ अस्सी पॉजिटिव, यहां कितना आएगा? अस्सी पॉजिटिव, यहां कितना आएगा? तीस नेगेटिव, सॉरी तीस नेगेटिव नहीं आएगा, कितना आएगा बताओ, कितना आएगा? पचास पॉजिटिव है, सत्तर नेगेटिव है, तो कितना आएगा? पचास पॉजिटिव है, सत्तर नेगेटिव है, कितना आ रहा है? माइनस ट्वेंटी, ठीक है। यहां पर क्या आएगा? Minus seventy and so on. समझा? एक और एग्जांपल देखो, ठीक है। जैसे मान लो एमआरएफ का शेयर्स है, ठीक है, सीएमपी चल रहा है एक लाख दो हजार, ठीक है। उसके बाद में स्ट्राइक डिसाइड हुआ एक लाख पांच हजार, और जो प्रीमियम दिया तुम, प्रीमियम दिया मान लो पांच हजार का प्रीमियम दिया, ठीक है। तो <clears throat> अब इस केस में मैंने क्या किया है, पुट सेल किया है, पुट सेल किया, मतलब नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा। तो कहां से देखेंगे नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, कहां से देखेंगे नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा? एक लाख दो हजार ने एक लाख पांच हजार, एक लाख पांच हजार। स्ट्राइक प्राइस से देखेंगे, स्ट्राइक प्राइस से देखेंगे, स्ट्राइक प्राइस से देखेंगे, ठीक है। तो आओ लेवल्स देख लो, लेवल्स देख लो। आ, लेवल्स में अपने ला रहे हैं ninety thousand, ninety five thousand, one lakh, one lakh five thousand, one lakh ten thousand and one lakh fifteen thousand, ठीक है। वापस से चालू करते हैं, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, ठीक है। तो नीचे गया है, कितना नीचे गया? पंद्रह हजार, क्योंकि स्ट्राइक प्राइस से देखेंगे, ठीक है। नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा। अभी मैंने क्या किया, पुट सेल किया, पुट सेल किया है। पुट का मतलब क्या होता है? Right to sell, right to sell सामने वाले को बेच दिया, मतलब अगर सामने वाला चाहेगा तो वो मेरे को अपना सामान बेच सकता है और मेरे को खरीदना पड़ेगा। कितने पे खरीदना पड़ेगा? स्ट्राइक प्राइस पे, एक लाख पांच हजार पे खरीदना पड़ेगा, ठीक है। तो जो चीज मार्केट में नब्बे हजार का मिल रहा है वो चीज हमको ना चाहते हुए भी कितना में खरीदना पड़ेगा? एक लाख पांच हजार। तो यहां पर क्या होगा देखो, पंद्रह हजार नेगेटिव, यहां क्या होगा बताओ? दस हजार नेगेटिव, यहां कितना होगा बताओ? पांच हजार नेगेटिव, यहां क्या होगा बताओ? कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, ठीक है। इसके लिए मैंने प्रीमियम कितना खाया है, खाया है क्योंकि मैंने हक बेचा है ना सामने वाले को, राइट टू सेल सामने वाले को बेच दिया, मतलब कितना प्रीमियम खाया है? पांच हजार। तो यहां मेरा प्रीमियम का कॉलम पॉजिटिव आएगा, यहां मेरा प्रीमियम कॉलम पॉजिटिव आएगा। और अब देखो नेट में क्या होगा, ऑप्शन Seller के लिए कभी भी पे ऑफ पॉजिटिव नहीं हो सकता है।
या तो नेगेटिव होगा या फिर जीरो होगा, कभी भी पॉजिटिव नहीं हो सकता है, क्योंकि ऑप्शन Seller ने तो एक हक बेचा है ना, तो सामने वाला तो अपना राइट को तभी एग्जीक्यूट होगा जब उसको पैसा मिलेगा ऑप्शन Seller से। देखो ना, कभी भी पॉजिटिव नहीं हो सकता है, या तो नेगेटिव या फिर जीरो। अब इस केस में क्या होगा बताओ, पंद्रह हजार गया, पांच हजार स्टार्टिंग में प्रीमियम खाए थे, तो कितना गया, दस हजार नेट में गया। यहां क्या हो रहा है बताओ, यहां पांच हजार नेट में गया, यहां कुछ नहीं, यहां सब में पांच हजार का प्रॉफिट। तो जो पुट बेचा है वो क्या चाहेगा, जो पुट बेचा है वो क्या चाहेगा, या तो स्टॉक मार्केट थम जाए, स्टॉक मार्केट थम जाए। अगर स्टॉक मार्केट थम जाता तो सीएमपी कितना होता, एक लाख दो हजार, वो प्रीमियम कितना खाया था, पांच हजार रुपए खाया था। अगर एक लाख दो हजार रुपए ही होता तो क्या होता बताओ, नीचे जाने से डिफरेंस जाता, एक लाख पांच हजार माइनस एक लाख दो हजार कितना जाता, एक लाख पांच हजार माइनस एक लाख दो हजार कितना जाता, तीन हजार जाता, आता कितना, पांच हजार, तो नेट नेट कितना प्रॉफिट। या तो थम जाए क्योंकि पुट है, पुट का मतलब क्या है, डाउन साइड, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, लेकिन ऊपर आने से तो ऑप्शन लैप्स ना, ऊपर आने से तो ऑप्शन लैप्स, तो यहां भी उसको प्रॉफिट हो रहा है, देखो यहां भी उसको प्रॉफिट हो रहा है। और कॉल में क्या, कॉल में क्या स्ट्रेटेजी है, कॉल में अगर कॉल बेचा है, कॉल बेचा है, एक चीज समझना,
तो कम मेरा।
कॉल अगर बेचा है, for example let's think about Bank Nifty, ठीक है, बैंक निफ्टी का लेवल स्पॉट फिफ्टी थ्री थाउजेंड, ठीक है, स्ट्राइक प्राइस डिसाइड हो रहा है, uh, फिफ्टी टू थाउजेंड का, ठीक है, एंड प्रीमियम जो मैंने दिया है इसके लिए फॉर एग्जांपल पाँच सौ का प्रीमियम दिया है, ठीक है, पाँच सौ का प्रीमियम दिया है। अब लेवल्स देख लो एक बार, लेवल्स देख लो, fifty one thousand, fifty two thousand, fifty three thousand, fifty four thousand, fifty five thousand, ठीक है, और एक यहां पर कर देते हैं सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अब आओ, Call Option बेचा है ना, Call Option बेचा है मतलब क्या, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, राइट। तो ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा किस चीज से देखेंगे, स्ट्राइक प्राइस से देखेंगे। तो फिफ्टी टू के अगर ऊपर जाएगा तो ऑप्शन में पैसा जाएगा, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, नीचे जाने से लैप्स, ठीक है। Call Option बेचा है इसका मतलब क्या है, Call Option बेचा है इसका मतलब क्या है, पहले सोचो, right to buy, right to buy बेच दिया मतलब सामने वाला चाहे तो मेरे से खरीद सकता है, सामने वाला चाहे तो मेरे से खरीद सकता है, और हमको ना चाहते हुए भी हमको उसको बेचना पड़ेगा, ठीक है। राइट टू बाय होता है ना, Call Option का मतलब होता है right to buy, right to buy सामने वाले को बेच दिया। देखो अब ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा तो फिफ्टी वन थाउजेंड है, फिफ्टी वन थाउजेंड है, तो यहां ऊपर, ऊपर तो गया नहीं तो खत्म, यहां भी खत्म। फिफ्टी थ्री थाउजेंड ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, कितना ऊपर गया, हजार, तो एक हजार नेगेटिव, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, यहां पर कितना दो हजार नेगेटिव, यहां कितना तीन हजार नेगेटिव, और यहां कितना नेगेटिव हो रहा है बताओ फटाफट, यहां कितना नेगेटिव हो रहा है, 23,000 नेगेटिव हो रहा है, 23,000 नेगेटिव हो रहा है, ठीक है।
Twenty three thousand.
अब यहां पर देखो पैसा कितना कमाए, पैसा कितना उठाए थे इसके लिए, प्रीमियम कितना लिए थे, 500, 500, सब में 500 ही है, ठीक है।
पाँच सौ।
अब यहां पर ध्यान देना, ये एक बहुत बड़ा नुकसान है, ये एक बहुत बड़ा नुकसान है। मान लो टाइम पीरियड है 2 महीना, तो तुमको क्या लगता है 2 महीना में बैंक निफ्टी 40% ऊपर चला जाएगा? 2 महीना में बैंक निफ्टी 40% ऊपर चला जाएगा? नहीं पॉसिबल है, पॉसिबल नहीं है चीज, समझ रहे हैं ना। 2 महीना में बैंक निफ्टी 40% ऊपर, तो यही मैं समझा रहा था कि ऑप्शन Seller एक बहुत बड़ा अमाउंट खोएगा, इसका छोटा प्रोबेबिलिटी है, ठीक है, एंड छोटा पैसा बनाएगा, छोटा पैसा बनाएगा, इसका बहुत अच्छा प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। तो Seller का क्या है, Seller, Seller क्यों बेच रहा है? Seller को लगता है स्टॉक मार्केट थम जाएगा, Seller को लगता है स्टॉक मार्केट थम जाएगा, और अगर कोई कॉल बेच रहा है तो उसको डर कहां पर है, ऊपर जाने से, मतलब he is of the bearish mindset, he is of the bearish mindset. उसको ये लगता है कि स्टॉक मार्केट है तो नीचे जाएगा या फिर थम जाएगा, ऊपर नहीं जाएगा, और अगर जाएगा तो भी हल्का ऊपर जाएगा। हल्का ऊपर का मतलब क्या है, 53,000 है, प्रीमियम 500 का, 53,100, 200। अगर 53,200 होता, सॉरी 52,000 से देखना था, सॉरी, तो बेसिकली स्ट्राइक से देखना था अपने को, स्ट्राइक से देखना था, ठीक है। तो अब एक चीज समझना, कोई अगर कॉल बेच रहा है तो he is of the bearish mindset, क्योंकि ऊपर जाने से उसको नुकसान चालू होगा। मैंने यहां पर एकदम पूरा हाइपोथेटिकल लिया है, ठीक है, क्योंकि देखो वैसा बात है तो, आ, कॉल का केस में ये 52,000 है और ये 53,000 है, तो यहां पर ये जो प्रीमियम है ये 500 वाला बात तो हो नहीं सकता है, ये मिनिमम 1000 तो हो ही होगा। क्योंकि एक चीज सोचो, कोई अगर आज एग्जीक्यूट कर लेता है, आज अगर एग्जीक्यूट कर लेगा तो 1000 रुपए का पे ऑफ और 500 रुपए देना पड़ेगा। बाय के लिए सोचो, बाय के लिए सोचो, बाय के लिए सोचो, अगर आज एग्जीक्यूट कर लिया, एक चीज सोचो ये क्यों नहीं हो सकता, चीज समझो। जैसे मान लो बैंक निफ्टी अगर स्पॉट चल रहा है 53,000, ठीक है, और तुम्हारा के लिया 52,000, ठीक है, और इसका प्रीमियम आ रहा है मान लो 500 रुपए, क्यों नहीं हो सकता 500? मैंने Call Option बाय कर लिया, ठीक है, प्रीमियम कितना दे दिया 500, इसका मतलब क्या है 52 के ऊपर जाने से पे ऑफ आएगा, और आज लिया और आज ही एग्जीक्यूट कर दिया उसको, ठीक है, आज ही एग्जीक्यूट कर दिया फॉर एग्जाम्पल, तो यहां पर मेरा डिफरेंस कितने का आ रहा है, 1000 रुपए का डिफरेंस आ रहा है, और मैंने पैसा कितना दिया 500, तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ये तो हो ही नहीं सकता ना, बस एकदम हाइपोथेटिकल लेके करा रहा हूं, ठीक है। अब एक सम पूरा बढ़िया से करेंगे, ठीक है, निफ्टी के ऊपर में करते हैं, बंद कर दो इसी। निफ्टी का मान लो सीएमपी चल रहा है, निफ्टी का मान लो सीएमपी चल रहा है 25,000, ठीक है, आपका स्ट्राइक प्राइस डिसाइड होता है 24,000, ठीक है। आपने क्या किया है, एक कॉल भी बाई किया और एक पुट भी बाई किया, ठीक है। कॉल का प्रीमियम है आपका 500, पुट का प्रीमियम है 750, ठीक है। लेवल्स देख लीजिए, लेवल्स देख लीजिए, 21,000, 22,000, तेईस हजार, चौबीस हजार, पच्चीस हजार, छब्बीस हजार, ये लेवल्स हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर मैं कॉलम्स का क्या बना रहा हूँ, यहाँ पर आएगा सी प्लस का पे ऑफ, ठीक है, यहाँ पर आएगा पी प्लस का पे ऑफ, ठीक है, यहाँ पर आएगा टोटल प्रीमियम, ठीक है, और यहाँ पर मेरा आ जाएगा प्रॉफिट, ठीक है। ध्यान देना, एक एक करके पकड़ेंगे, एकदम ध्यान देना, ठीक है। टोटल, टोटल प्रीमियम कितना दिया, 1250, टोटल प्रीमियम दिया है ना, तो 1250 दिया मतलब ये नेगेटिव में आ रहा है, ठीक है। अब पहले कॉल को पकड़ो, स्ट्राइक प्राइस कितना है, स्ट्राइक प्राइस कितना है, 24,000 है, मतलब उसके ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, स्ट्राइक प्राइस के ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, ठीक है। 21,000 है तो लैप्स, 22,000 लैप्स, 23,000 लैप्स, 24,000 लैप्स, ऊपर गया 1000, ऊपर गया 2000।
दो हज़ार
अब पुट को पकड़ो, 24,000 के नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, ठीक है, 24,000 के नीचे गया तो कितना आ रहा है, 3,000, 2,000,
तीन हज़ार हज़ार एक हज़ार ज़ीरो
1,000, 0, 0, 0, ठीक है। अब देखो 3,000 आया, गया कितना, 1250, तो कितना आ रहा है, 1750, 2000, 1250, 750, 1000, 750, यहां पर तो 750 गया।
सेवन
इससे ये समझ में आता है 24,000 का वो लेवल है जहां Option Seller पैसा कमाएगा, क्योंकि Seller का स्ट्रेटेजी क्या है, मार्केट थम जाए, बायर का स्ट्रेटेजी क्या है, तूफान आ जाए। तो तूफान मतलब क्या, 21,000 या फिर 26,000, दोनों में,
टू फिफ्टी भी तो माइनस में ही होना चाहिए।
हाँ
टू फिफ्टी भी तो माइनस में होना चाहिए।
कौन सा 250,
वो सेवन फिफ्टी के ऊपर वाला टू फिफ्टी।
7, ये वाला, हाँ सॉरी ये नेगेटिव होगा, सॉरी ये नेगेटिव होगा, भूल से बोल दिया, ठीक है।
हाँ हाँ।
यहां पर 1000 तो ये आएगा 250, सॉरी हाँ नेगेटिव, और यहां पर आएगा 750। देख लो, चेक कर लो। तो Option, Option बायर का मतलब क्या है, तूफान। ये है तूफान और ये है तूफान, ये दोनों क्या है, तूफान, ठीक है। सबसे ज्यादा पैसा वो यही कमाएगा, क्योंकि उसका मतलब क्या है, मार्केट में तूफान आ जाए। क्यों मार्केट में तूफान आ जाए? क्योंकि उसका लॉस लिमिटेड है, उसका लॉस तो लिमिटेड है ना, उसका लॉस एकदम लिमिटेड है, प्रॉफिट इज अनलिमिटेड। खोने को छोटा सा, पाने को पूरा आसमान, ठीक है। Option Seller का ठीक उल्टा है, आएगा छोटा सा, जाएगा तो बहुत बड़ा, बट ऐसा साइकोलॉजी, बट ऐसा मार्केट में होता नहीं है, ठीक है। इसको कॉपी कर लीजिए।
सर पी प्लस मतलब राइट टू सेल को हम लोग बाय कर रहे हैं।
यस, अगर तुम्हारा इच्छा करेगा तो तुम उसको बेचेगा, नहीं तो नहीं बेचेगा। P plus C plus right to buy, अगर तुम्हारा इच्छा करेगा तो तुम बाय करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। तो फिर ये भी गलत लिखा मैंने एक्चुअली, ये साढ़े सात सौ नहीं होगा। अरे टोटल साढ़े बारह सौ ना, उसमें कंफ्यूजन हो रहा है। साढ़े बारह सौ ठीक है, हजार ढाई सौ ठीक है, वही मैं सोच रहा था, हजार में ढाई सौ नेगेटिव दो हजार, ठीक है एकदम सही, अब से, अब एकदम सही है। यहां तक सबको क्लियर है, यस और नो? निकिता, प्रियल, मिताली, खुशी, सिमरन, तीर्था, सिद्धि, हेतवी, आदेश एंड संस्कार, सबको क्लियर है ये, यस और नो? ठीक है, अब एक और एग्जांपल देखो, बैंक निफ्टी का एग्जांपल देखो। स्पॉट चल रहा है fifty three thousand, strike price fix होता है फिफ्टी फोर थाउजेंड का, ठीक है। सी माइनस किया तो प्रीमियम कमाया हजार, पी माइनस किया तो प्रीमियम कमाया दो हजार या फिर पंद्रह सौ या फिर दो हजार कर दो उसको, अच्छा मिला नहीं रहेगा, अट्ठारह सौ कर दो, ठीक है। अब लेवल्स देख लो, Forty eight thousand, fifty thousand, fifty two thousand, fifty four, fifty six, fifty eight, sixty thousand, ठीक है। सबसे पहले सी माइनस का पे ऑफ पे ध्यान देना, ठीक है। सी माइनस, सी माइनस का मतलब क्या है? सी माइनस का मतलब क्या है? ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा। कौन सा लेवल से देखेंगे? फिफ्टी फोर थाउजेंड से देखेंगे, ठीक है। स्ट्राइक प्राइस से देखेंगे, स्ट्राइक प्राइस के ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा। तो यहां पर क्या होते जा रहा है? लैप्स, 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 लैप्स। ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, ठीक है, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, ठीक है, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा। ये सबको समझ में आया? ठीक है। अब इधर आ जाओ, अब हम लोग देखते हैं पी माइनस का, ठीक है।
P minus. नीचे जाने से
अब हम लोग देखते हैं पी माइनस का, ठीक है। तो ऊपर नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, ठीक है, तो नीचे जाने से डिफरेंस जा रहा है, ठीक है, नीचे जाने से डिफरेंस जा रहा है, नीचे जाने से डिफरेंस जा रहा है, ठीक है। यहां पर लैप्स, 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 ठीक है। टोटल प्रीमियम कितना कमा लिए? क्योंकि बेचे हैं ना ऑप्शन, टोटल प्रीमियम कितना कमा लिए? यहां से कमाए हजार, यहां से कमाए हजार। ऑप्शन बेचे हैं तो प्रीमियम कमाए हैं ना, टोटल कितना प्रीमियम कमा लिए? हाँ, अट्ठाईस सौ पॉजिटिव हो जाएगा पूरा। अब यहां पर आ जाइए प्रॉफिट वाले में, अब आ जाइए यहां पर प्रॉफिट वाले में, ठीक है। अब आ जाइए यहां पर प्रॉफिट वाले में, ठीक है। एक मिनट रुको यार, अब आ जाइए यहां पर प्रॉफिट वाले में, ठीक है। तो कितना कितना आएगा बताओ? छह हजार गया, अट्ठाईस सौ आया, हाँ
Thirty two hundred
thirty two hundred negative. फिर उसके बाद बोलो, हाँ
twelve hundred twelve hundred
twelve hundred negative, फिर बोलो
आठ सौ पॉजिटिव आठ सौ पॉजिटिव
हम्म, फिर,
और दिख नहीं रहा। फिफ्टी फोर फिर एट हंड्रेड
फिर क्या आ रहा है?
एट हंड्रेड
एट हंड्रेड, फिर क्या आ रहा है?
ट्वेल्व हंड्रेड
ये एट हंड्रेड पॉजिटिव आ रहा है क्या? ये ट्वेल्व हंड्रेड नेगेटिव, और फिर चेक करो तो यही आ रहा है क्या? अब एक चीज समझना, सेलर का पैसा कब बन रहा है? इस लेवल पे बन रहा है, क्योंकि सेलर क्या चाहता है? मार्केट थम जाए।
मार्केट में भूचाल आएगा तब तो Seller को नुकसान हो जाएगा ना, because Seller hates volatility. ठीक है, Seller hates volatility. हाँ
Sir five
ब्रेक नहीं, बस हो गया,
हो गया वो छुट्टी? सर छुट्टी।
छुट्टी नहीं, तुम लोग पढ़ लेना बैठ के। ये समझ में आया? यहां तक रिवाइज करके आना, अब बाकी कल कराएंगे।
सर इंटरेस्टिंग है सी एस।
ठीक है, thank you all of you. अब बाकी हम लोग कल करेंगे, इसको रिवाइज करके आना।